लाइक सब्सक्राइब एंड प्रेश दे बैल आइकोन पर मोर नोटिफिकेशन्स हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो माई यूटुब चैनल इस्टेडी आर्टम सो आज में फिफ्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट कुष्टिन्स पेपर सॉल्फ कराने वाली हूं सब्सक्राइब करते हैं फर्स्ट करते हैं हुपसूर्ती देखने वालों की आँखों में होती है किसने कहा यह किसका कोटेशन है सब्सक्राइब करते हैं इमेनियल कांट का सब्सक्राइब करते हैं इसमें त्री पार्ट में इन्होंने एस्थेटिक को डिवाइड किया है भार्तिय सौंदर को श्री नाम से संबोधित किया गया है किस ग्रंत में रिगवेद में रंगो के सन्योजन का ज्यान कराता है रंगो के सन्योजन का ज्यान बननी का भंग कराता है पंडित यसुदरा की एक पुस्तक है जयमंगला जयमंगला पुस्तक में शिक्स लिम्स आफ साडां के बारे में डिस्कस किया गया है पहले नंबर पर है रूपा भेदा, second नंबर पर प्रमाना, third नंबर पर भाव fourth नंबर पर लावन्यय योजना, fifth नंबर पर साधिश्यम और six नंबर पर है वरनिका भंग, color scheme प्रमाड की एक इकाई कहलाती है प्रमार की एक काई को ताल कहते हैं मेजरमेंट के बारे में डिसकस हो रहा है एक चार बारे अंगुल देखें बारे अंगुल होता है एक ताल ठीक और एक ताल एक सीर जो हमारे एक हेड होता है वो एक ताल होता है अब बारे अंगुल एक ताल होता है 7, female का size 7 ताल, 7 ताल और male का size 7, 1.5 साड़े साथ Michael Angelo ने अपने मूर्ती में 8 ताल का 8 ताल का इन्होंने बनाया अपने इस कर्प्टर को रूप जो शक्ती इस्थायुत पे तथा एकता दर्साता है वह है आयता का असंबंद सब्द बताईए इसमें से कौन सा असंबंद है मूर्ती किसी भी बोटल का रिखांकन करने के लिए इनमें से किस जामिती आकार का प्रियोग करते है सपोस कीजे हमने एक ये बेलना का शेप लिया फिर उसको इस तरह से ड्रॉ करने के बाद यहां पर सिंबलाइज करके बोटल का शेप दे दी है तो ये एक बेलना का शेप है इस्थीर मुक आकरिती होती है इस्थीर मुक आकरिती अंडाकार होती है वह साधन जो मूल सतत तांड जिसे टोन कहते हैं टोन के रूप में बिंदू को आकार में तोड़ता है हाफ टोन न्यूटन ने प्रकास के साथ रंगों का वैज्ञानिक चक्र प्रस्तूत किया उसका टाइम डियूरेशन बताना है 1660 में इन्होंने विबग्योर कलर्स की थियोरी दी थी V, I, B, G, Y, O, R कभी-कभी सिक्वेंस भी आजाता है विबग्योर के किन्ही दो प्रधान रंगोतों को मिलाने से जो रंग प्राप्त होता है वै कहलाता है रितियक रंग प्रधान रंग कौन-कौन से इसके बारे में देख लेते हैं तो R, G, Red, R, B, Red, Blue and Yellow प्राइमरी कलर है ना, लाल, नीला और पीला जब Red और Blue को मिक्स करेंगे तो बनेगा हमारा वालेट बैगनी कलर ब्लू और येलो को मिक्स करने पे बनेगा ग्रीन कलर और जब येलो और रेट को मिक्स करेंगे तो औरेंज कलर बनेगा इस तरह से प्राइमरी कलर को मिक्स करने पे जब सेकेंडरी कलर बनते हैं तो उसे ही दृत्यक रंग बोलते हैं रंग का मूल कारिक क्या दर्शाता है सपोस कीजिए हमने कोई पेंटिंग बनानी है पेंटिंग कंप्लीट करेंगे तो वो एक एक एकस्प्रेशन भाव क्रियेट करेंगा चित्र के लिए सबसे महतपूर घटक है सबसे महतपूर घटक है अच्छा सन्योजन जब एक अच्छा मतलब composition compose करेंगे तब एक अच्छी painting complete होगी भित्ती चित्र किस भासा से उत्पन सब्ध है अंग्रेजी भासा से अक्सर किसे अंग्रेजी जल रंग का जनक माना जाता है फादर आफ वाटर कलर पाउस हैंडबाई और इंडिया में वाटर कलर का यूज की है अपनी नाट टैगोर फर्स्ट टाइम अपनी नाट टैगोर ने वाश टेक्निक गवाश रंगों की प्रकृति कैसी होती है ग्वास रंगों की प्रकृती अपारदर्शी होती है नेन में से सबसे soft led मुलायम नोख वाली पैंसिल है सबसे soft led वाली पैंसिल है 10B इस्क्रबलिंग किसे कहते है मोटे रंग के पारदर्शी तरह को परत को स्कब्लिंग कहते हैं चारकुल क्या है? चारकुल एक कोईला है हडपा में मिटी के बर्तनों पर सामानत है किस रंग का प्रियोग हुआ है? लाल रंग का मुगल काल में जानवरों और पक्छीयों के चितर का विशेशगे कौन था? उस्ताद मनसूर किस समराट ने दरब नामा को चालू किया? आर्टिस्ट के काल में हुआ शाज जहां राजा थे उनके टाइम में आर्टिस्ट ने किया है किस प्रशिद्य मुगल समराट ने भारतिय कहानियों पर काम शुरू किया? किस मुगल शैन्शा ने पहली बार शाही चितर कारशाला की स्थापना की? शाही चितर कारशाला की स्थापना अकबर किये थे ट्रिश्टा लिफ्लिंग माउन गोवर्धन किसके द्वारा चितरीत किया गया? आर्टिश्ट मिस्केन मैडोना का चितर पकड़े हुए जहांगीर यह पेंटिंग किसने बनाया है? इंग्लिशन बोलते हैं इस पेंटिंग को जहांगीर अबुल हसन संगीत से संबंदी चितरो को क्या कहते है? संगीत से संबंदी चितरो को रागमाला कहते है अलग-अलग राजिस्थानी चितरो की पहचान का उत्तम साधन है अलग-अलग राजिस्थानी चितरो की जो पहचान है वो आखों से है असंबंद क्या है पहचान करें देखे पहाड़ी, राजस्थानी और मुगल ये तीनों तो आर्ट मुव्मेंट है और देवगड देवगड एक पार्ट है राजस्थानी का निम्न में से कौन सा इसकूल विशुद भार्तिय शैली कहलाता है कि शैली में राधा बनी थनी के नाम से जानी जाती है किसंगर स्कूल आर्टिष निहाल चन ने बनाया था पेंटिंग बनी थनी किसंगर पेंटिंग पुस्तक के लेखक कौन है किसंगर पेंटिंग पुस्तक के लेखक है Eric Dictation राजस्थान के किस नगर का नाम भित्ती चितर्स से जुड़ा है जैपूर बनस्थ ली राजस्थान में ये जो भित्ती चितर्स से जैपूर अराईसी पद्धती के नाम से जानते हैं और ये जैपूर अराईसी पद्धती जो है ये फैसको ब्यूनो टेक्निक है, गिली भित्ती पर की जाती है, चित्रकला की किस राजिस्थानी शैली से शिकार विसे पर मुख्य रूप से चित्र बनाया जाता है, हंटिंग सीन कोटा शैली के लिए फेमस है, चित्रकार वर दर्शक की हिर्देगत भावना क्या कहलाती है, भाव कहलाती है, किस अधिकरण में तीसरे अध्याई के चौथे नंबर की कला आलेख है, कामा सुत्रा में, विंसेट इसमीट ने जोगी मारा गुफाओं का समय क्या माना है, विंसेट इसमीट के एकॉर्डिंग जोगी मारा गुफा का टाइम डूरेशन है, पहली शताबदी सपुर्व, किसके अनुसायर जोगी मारा की गुफा चित्रो का विसे युनानी बताया गया है, डॉक्टर ब्लाक के अकॉर्डिंग यूनानी बताया गया है राय कृष्टर दास एक सेकंड राय कृष्टर दास के अकॉर्डिंग बताया गया है जैन धर्म और हिर्मर राज आधरी के अकॉर्डिंग बताया गया है बौध धर्म और डॉक्टर बलाक के एकॉBill enthusi युनानी कला बताई गया है जोगी मारा गुफा के चित्रों में हाशिये किस रंग से बनाए गया है जोगी मारा गुफा में हासिये बनाए गया है पीले रंग से और यहां पर और डिसकस कर लेते हैं देखिए इस तरह का सर्फेस हो गया जो गिमारा का छट भिती भिती पर यह हासिय बनाए गया है पीले रंग से यलो कलर से और यहां पर जो चित्रकारी होई है सपोज कि जो कोई फ्लावर हमने बना लिया तो अंदर इन्होंने रेड कलर किया है और आउटलाइनिंग किया है ब्लैक कलर से और यह जो सर्फेस दिख रहा है यह पुरा जो बैग्राउंड के एरिया इसे वनाए है वाइट कलर से सफेर रंग से वाइट कलर बात धर्म के बारे में विशद ग्यान कहां से प्राप्त होता है कंग्यो तंग्यो और यह ग्रंट किसने लिखा है कंग्यो तंग्यो ग्रंट था लामा तारानात का यह सोलवी शताबदी में भारत आया थे तिब्बत से माने का चित्र हो ओलंपिया में इस्त्री ग्लेटी हुई आकरिती किसकी है वे एक वैश्या की है पैरिस का निर्ड़क का कलाकार कौन था पैंटिंग है दे जज्जमेंट ऑफ पैरिस आर्टिस पिटर पाउल रिबंस की पैंटिंग है नौ प्रभावबाद का प्रड़ता कौन था फादर आफ नियो इंप्रेशनिजम आर्ट मूव्मेंट जॉल्स चुरेट कांच के रंगीन टुकडो की चित्रकारी किस कला में प्राप्थ होती है कांच की रंगीन जो चित्रकला में पैंटिंग बनाई गई है बेंजन टाइन आर्ट में मुजैक मणी कुटम के नाम से भी जाना जाता है भारती कला का सबसे प्राचीन केन्र है भारती कला का सबसे प्राचीन केन्र सिंदू घाटी की सब्धता है गोर्निका किस कला की रचना है गोर्निका फेमस पेंटिंग है पैबलो पिकासो की 1937 में इनन ने बनाया था ओयल ओन कैन्वस पर और इस्पैनिस वर्ल्ड वार से रिलेटेड इसमें गोर्निका पेंटिंग को डिपिक किया गया है तो थैंक्स वर वाचिंग और प्लीज दू सब्सक्राइब और प्रेस्ट बेल आइकोन फर मोर नू नोटिफिकेशन किसने अजन्टा का विवरड दे पेंटिंग और बुद्धिष्ट केव टेंपल और अजन्टा के नाम से प्रकाशित किया जॉन गिफिटिंग ने भारतिय पुरावतत्व सर्वेच्छड विभाग ने आजन्टा गुफा के रख रखाओ और सुरक्षा की जिम्मेदारी कब और कब अपने हाथों में ले लिया था 1903 में जिम्मेदा की जिम्म ग्रेट खाव है इस प्रकाश ड्रिक्षा के विटा यजी है